हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal आज आपके लिए देखिए एक और डिज़ाइन लेकर आई हूँ। डबल कलर का डिज़ाइन है, सिर्फ छः लाइंस का डिज़ाइन है और पांच फंदे और एक बीच में फाइव प्लस वन का डिज़ाइन है। ये किसी ने मुझे व्हाट्सएप पे भेजा था, ब्रिक्स, बेसिकली brick design बोलते हैं इसको। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको कि किस तरीके से बनाया जाता है। नॉर्मल wool अगर आप लेंगे तो दस नंबर की सिलाई से लेंगे और पतली करेंगे तो ग्यारह नंबर की सिलाई से आप इसे बनाएंगे। जस्ट छः लाइंस का डिज़ाइन है और पांच फंदे plus one, five plus one का ये जो है डिज़ाइन है। तो देखिए उस फाइव प्लस वन के लिए मैंने फंदे इस तरीके से डाले हुए हैं। अब ये जो फंदे डाले हुए हैं इसमें एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी इसी कलर की पहले नॉर्मल करूँगी मैं इस तरीके से, एक सिलाई सीधी पूरी। तो ये देखिए एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी जो है इस तरीके से की है मैंने। अब ले लेते हैं दूसरा कलर। कलर्स दोनों इसमें जो है अलग-अलग चलेंगे। अब देखिए दो कलर लिए, दूसरा कलर लिया है, इससे पांच फंदे मैं सीधे बनाऊंगी। दो, तीन, चार और ये पाँच। ये पांच फंदे इस तरीके से बनाए, ये वाला फंदा उतार दिया। अगेन पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर ये फंदा ऐसे उतारा, अगेन पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये उतारा। अब देखिए लास्ट में चार बचे हैं, कोई बात नहीं, इन्हें चार ही आप बनाएंगे।
देखिए इस तरीके से किया, आप पलट लीजिए। अब उल्टे साइड पे कैसे करना है आपने, देखिए ये रेड कलर में जो हमने बनाया उसे तो हम उल्टा बनाएंगे, दो तीन चार, ये वाला फंदा हम उतार देंगे, इसे हम बनाएंगे नहीं, उतारेंगे। फिर अगेन जो पांच फंदे हमें रेड वाले दिखेंगे वो पांच बनाएंगे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच, ये पांच फंदे उल्टे, इसे उतारा आपने। अगेन एक दो तीन चार पाँच, इसे उतारा आपने। फिर पाँच, एक दो तीन चार पाँच। अब आ जाइए सीधी लाइन पे। तो देखिए इस तरीके से हुआ ये। अब ये लाइन पूरी येलो से एक सीधी और एक उल्टी हम करेंगे नॉर्मल, इस तरीके से। देखिए एक सारी लाइन हमने सीधी करनी है। देखिए लाइन पूरी हो गई। अब आ जाइए उल्टी लाइन पे। ये लाइन पूरी उल्टी करनी है इस तरीके से। ये देखिए अब आ गए हम सीधी लाइन पे। अब क्या करना है, देखिए अब रेड कलर आपने लेना है। अब जो हमने ये पांच रेड पहले बनाए थे उसका जो सेंटर का फंदा है वो हमने उतारना है येलो में, और उसके इधर दो और इधर दो। देखिए किस तरीके से। अब ये हमने पहले पांच लिए थे तो उसमें से हम पहले दो फंदे रेड से बनाएंगे, इस तरीके से एक उतारेंगे। अब ये पांच फंदे हम रेड से बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। तो देखिए जो हमने यहाँ पे किया था वो इसके सेंटर में आएगा। अब अगेन ये वाला उतारेंगे, फिर पांच फंदे, एक दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर इसे उतारेंगे। अगेन एक, दो, तीन, चार, पाँच, इसे उतारेंगे और ये लास्ट में। देखिए इस तरीके से हमने किया, पहले हमने यहाँ पे किया था, अब यहाँ पे लिया है। पलट लीजिए, अब उल्टी सिलाई वही रेड वाले हम बनाएंगे उल्टे और येलो उतारेंगे, ये वाले उतारेंगे और ये वाले हम उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये उतारा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये उतारा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, इसे उतारा। आ जाइए नेक्स्ट लाइन पे। ये देखिए ये इस तरीके से जो है बनेगा। अब येलो की वही एक सीधी और एक उल्टी लाइन पूरी करेंगे, यानी कि देखिए ये हमें दो, दो, चार, दो, छः, दो, आठ, सिर्फ ये आठ लाइनें हमें रिपीट करते हुए जाना है। मैंने पहले स्टार्टिंग में छः बोली थी, ये आठ लाइंस है। आठ लाइंस जो है आपने इसे रिपीट करते हुए जाना है। जो हमने पहली दो लाइंस बनाई थी, एक सीधी एक उल्टी, देखिए अब फिर सीधी बनाएंगे हम पूरी लाइन इस तरीके से। और ये लाइन पूरी उल्टी करेंगे। ये देखिए अब अगेन जो हमने यहाँ पे किया था, पांच हमने सीधे लाल बनाए थे और एक उतारा था, अगेन पांच लाल बनाए थे फिर एक उतारा था, उसी तरीके से इसे अब रिपीट करते हुए आप जो है जाएंगे। देखिए आप ये देखेंगे ये वाला मैंने बना के रखा हुआ है, देखिएगा इसी तरीके से आप इसे बनाते हुए ऊपर तक जो है ऐसे ही करते हुए जाएंगे। दोनों कलर्स अलग-अलग डिफरेंटली चल रहे हैं, एक साथ नहीं बन रहे हैं। और पांच फंदे ये है और एक फंदा ये है, तो इस तरीके से आपने उसे करना है। लास्ट में चाहे आपके दो बचे तीन बचे, जैसे मैंने इस वाले येलो में आपको अभी बताया।
तो इस तरीके से आपने जो है इसे बनाना है। बस यही जो मैं आपको बता रही हूँ, आठ लाइंस आपने जो है रिपीट करते हुए इसमें जो है जानी है। तो देखिए ये ऐसे आपके लिए बनेगा। अब ये आप नॉर्मली जो है बच्चों के ऊपर बनाओगे, बच्चों के स्वेटर्स में बहुत सुंदर लगता है। इवन आप इसे बड़ों के उसमें भी डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है। और एक चीज़ और यहाँ पे थोड़ा सा बता दूँगी कि मल्टी कलर भी आप इसे डाल सकते हो। ये अपनी अपनी थोड़ी वो होती है कि आप किस तरीके से इसे करोगे। इससे पहले भी एक डिज़ाइन मैंने ऐसा ही बताया है, बट वो थोड़ा सा इससे डिफरेंट है। उसमें तीन फंदे हैं और उसमें उल्टे भी है। तो अलग अलग इस तरीके से डिज़ाइन बनता है। आप थोड़ा सा वेरिएशन करके जो है अपने डिज़ाइंस थोड़े से अलग इस तरीके से जो है बना सकते हैं। तो देखिए ये जो है ऐसे आपको थैंक यू.